भाई ढेर सारे कपड़े हो गए हो हो रहे हैं और फिर मुझे नहाना है पूजा पाठ करनी पहले कपड़े धो दे ढेर सारे हैं उससे पहले। ऑफ़ क्यों कर दी? एक मिनट। ऑफ़ करते हैं? एक राउंड हो गया दो राउंड करने तीन चार बहुत सारे कपड़े। पानी नीचे से लेके आए हैं। और सुबह सुबह इतना सारा पॉल्यूशन हो रखा है पता नहीं क्या। कोहरा देखो ये देखो। कितना सारा धुआँ ही धुआँ हो रखा है, धुआँ ही देखो, सारा धुआँ ही धुआँ दिख रहा है। बहुत आँखों में मिर्ची सी लग रही है, ऐसे लग रहा है ठंड वापस आ गई है। पता नहीं, अभी मैं नीचे से भी दिखा रही हूँ और कितना साढ़े आठ का समय हो रहा है। देखो, यहाँ गली में से भी दिखाती हूँ। देखो देखो। हाँ पास वाला इंसान नहीं दिखाई दे। दिल्ली में कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। तो सुबह सुबह की चाय बनाएँगे। चाय बना लूँ? देखो मैंने बोला ना तो चलो काम कर लेते हैं। हाँ बोल। हाँ चलो तो
ठीक है नहीं है वहीं रहने की मर्ज़ी है।
काम करते हैं, बहुत सारी हो गई बातें। इतना सारा धुआँ धुआँ कितना सारा हो रखा है?
हम्म।
धुआँ, ये धुआँ वगैरह है कि ठंड है, वापस आ गई है।
धुआँ नहीं है ठंड है।
कपड़े वपड़े वापस पहनने पड़ेंगे।
हमेशा हमेशा आती है दो चार दिन के लिए लौट के।
चलो, ये तो सुना था शिवरात्रि पे बारिश होती है। ए, बारिश हुई है?
शिवरात्रि तो निकल गई अब।
हम्म ये देखो।
अब बारिश हो।
ऐसी मेहंदी है देखो ऐसी पड़ी है मेहंदी। थोड़ी देर लगे काली बहुत पड़ जाती है मेरी मेहंदी। चलो काम करते हैं। हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब लोग और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी। और कैसे हैं कमेंट में ज़रूर बताना। यहाँ पे मैं नहाना धोना कपड़े बच्चों का सारा काम कर लिया। सोचा था आज जल्दी जल्दी निपटा लूँगी पर नहीं लेट हो गया पर कोई नहीं। यहाँ पे मैं तैयार हो जा रही हूँ मंदिर जाने के लिए, तैयारी सारी कर ली है और ये मेरा शिवरात्रि का ब्लॉग है, आप लोग इंतज़ार कर रहे थे। और तीज त्यौहार के ब्लॉग तो वैसे भी अच्छे लगते हैं तो इस वजह से ये वाली मैंने साड़ी पहनी है, ये भी जल्दी आ गए थे। और यहाँ पर ट्रैप कभी कभी होता है ना, सेट नहीं हो पाता तो बस इस तरीके से मैंने किया है और साड़ी पहनी हुई है। अब हर बार नई नई तो इतना तो पहनते ही कितनी है साड़ी। तो ये मेरा लुक है और <laughs> लुक क्या, बाल धो लिए हैं और सारा बाल धोए नहीं, कल भी धोए थे मतलब आज ही पानी डाल लिया। और शिवरात्रि को मतलब अच्छे से अब उनकी भोले बाबा की शादी है तो अच्छे से तैयार बाल आल धो के अच्छे से रेडी होके तो जाना ही है। तो ये मेरी <laughs> हेयर स्टाइल हो गई। चलिए तैयार है और चलते हैं। ऐसे बालों में हाथ डाल के मुझे आगे बाल करके रखना ज़्यादा अच्छा लगता है। आप लोगों ने देखा होगा ऐसे बहुत सारी मेरी वीडियो है सबसे पहले। तो ये है मेरा लुक, ज़्यादा कुछ भी नहीं किया। ये मंदिर मैंने कच्चा दूध मंगाया है और पूजा के लिए सामान मंगाया सामने वाली से ही मैंने मंगा लिए थे, साड़ी पहन लिए।
और ये <clears throat> गा, इसे गांजा कहते हैं हम लोग, और बेर हैं, फूल हैं, बेल पत्थर है, घी में डुबा के बाती रख ले रही हूँ। ये चीज़ें लेके जाते हैं तो अपना संतुष्टि से अच्छे से पूजा हो जाती है। सब कुछ अपना लेके जाओ, किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं है। तो धूप बत्ती ये सब लेके चल दिए, इसको ढाँक लेते हैं इस तरीके से। खुला हुआ लेके चलो तो अच्छा नहीं लगता। तो चलिए चलते हैं, सर पे साड़ी डाल लेते हैं और आपको भी मंदिर लेके चलते हैं। आप लोग वैसे कल कह भी रहे साड़ी देखो कैसी किस तरीके की हुई है, आप लोगों को रास्ते में भी दिखाएँगे। और ये यहाँ हमारे यहाँ का रास्ता है। साड़ी पीछे से ऊँची हो जाती है क्योंकि ये ना इससे फॉल लगी जो फोल्ड हो जा, ऊपर हो जाती है। कोई नहीं, चलिए यहाँ हम आ गए मंदिर। वहाँ का मंदिर अलग थे, यहाँ के मंदिर अलग हैं, आप लोगों को पता है। और आप लोग भी आ जाइए मेरे साथ, पूजा कर लीजिए। जो बनाया वंशु ने बनाया, ज़्यादा कुछ नहीं। भीड़ बहुत थी आज ही, सारे लोग <laughs> भोले बाबा को खुश कर ले होता है ना। बहुत ज़्यादा भीड़ थी बहुत टाइम में। फिर मैंने बोला नहीं सोना को मैं छोड़ के आई तो जल्दी जल्दी कर ले। तो इस तरीके से सबने जल वगैरह इस तरीके से हम लोगों ने किया है और अपना सामान लेके ही गए थे। और बस भोले बाबा सबकी इच्छा पूरी करे, सब ऐसी हँसी खुशी से अपना जीवन यापन करें। और ये दूध चढ़ा रहे हैं, अपनी दिया बाती करी। और आप लोगों ने शिवरात्रि पे क्या किया? और हमारे यहाँ ना शिवरात्रि पे जैसे खीर पूड़ी कचौड़ी ये तो हम लोग करते ही करते हैं। हमारे यहाँ रात को ये सब बनता ही बनता है, इसके बिना हमारे यहाँ नहीं होता है। जैसे कच्चा खाना हम लोगों के यहाँ नहीं बनता है, पूड़ी कचौड़ी खीर ये सब बनता है। मतलब उनकी शादी हुई होती है खूब हँसी खुशी से ये सब। आ, ये नहीं कर, वैसे भी तीज त्यौहार पे खाना पीना ना बने तो त्यौहार ही कैसे ही। तो बस आरती कर लिए और बस आप लोग भी हाथ जोड़ लीजिए। यहाँ पे सभी देवी देवता बैठे हुए हैं। ये देखिए काली मैया है, बजरंग बली है, ये देखिए इस तरीके से था। तो कैसा लगा? घर पे आ गई हूँ और ये अब अपना जूड़ा वगैरह बांध के खाने पीने में लग जाती हूँ क्योंकि खाना पीना बनाना है। आ, सारा तैयारी करके गई थी मैं, पर बनाना आ, रह गया था। मैंने इन लोगों के लिए खाना बना दूँ क्योंकि भूख का टाइम हो गया है। हम लोगों का व्रत है, आदमी लोगों का नहीं है। गीले बाल है, गीले बालों में ही मैंने जूड़ा बनाया है। साड़ी थोड़ी खड़ी है ना तो फूली फूली सी दिखती है। और ये मैंने टीका घर में भी लगाया और वहाँ से शिवरात्रि पे जो जल चढ़ाते दूध और पानी का, उसमें भोले बाबा पर चढ़ा के जो नीचे टपकता थोड़ा सा मैं लोटे में ले लेती हूँ और आके चौखटों पे छिड़क देती हूँ। ये काम बहुत अच्छा रहता है, शुभ रहता है, करना चाहिए, आप लोग भी करा करो। मैं भूल गई थी, फिर थोड़ा सा मैंने वापस से लिया और छिड़के ज़्यादा नहीं, दो तीन बूंदे पर छिड़काव कर देते हैं, अच्छा रहता है, पॉजिटिविटी मिलती है, अच्छा लगता है, खुद में अच्छा लगता है, मेन चीज़ ये है। तो यहाँ पे आ गई सब्जी की तैयारी करने लगी। मैंने चाय बनाई अपने लिए और वंशु से कुछ कह रही थी, मूलियों की सब्जी, मूली ख़राब हो रही थी तो मैंने बोला इनकी भी सब्जी बना लूँ। वैसे आलू टमाटर पूड़ी खीर ये सब बनाऊंगी, बच्चों की फरमाइश थी। और हमारे घर में तो आप लोगों ने देखा ही है, यही सब बनता ही रहता है।
तो बस ये देखिए मूली को ख़राब हो जाएँगी, पत्ते ज़्यादा थे, मूली सलाद में बना के हमने ज़्यादातर खा ली है देखिए, और वीडियो स्पीड पे कर दी है। कुछ कुछ मंगा रही हूँ आप लोगों को चेहरे से गुस्सा भी <laughs> रिएक्शन दिख रहे होंगे, क्योंकि बच्चे अंदर बाहर अंदर बाहर कर रहे थे। मैंने अंदर बाहर मत करो आ, अंदर बैठो जाके टीवी वगैरह चल रही है। और इसको काटने में मूली को थोड़ा दिक्कत हो रहा था क्योंकि ये सूख गई थी, पर फेंकना नहीं था। मूली की सब्ज़ी अच्छी बनती है, भुंजिया पूड़ी से वैसे भी अच्छी लगती है। यहाँ पे आलू उबल गए, मूली काट ली है, उनको धो के इसमें कुकर में ही उबलने के लिए रख देंगे। आलू अच्छे से उबल गए, इनको छील लेंगे गरम गरम आलू कमरे में बैठ के आराम से छीलेंगे। और आपने क्या क्या बनाया वो ज़रूर बताइएगा। और आपने चौखट पे भोले बाबा पे चढ़ा हुआ जल छिड़का, जल मतलब वो जली हाँ जली छिड़का के नहीं छिड़का। यहाँ मूली धो ली है और आलू उबाले, उसी में मूली उबलने के लिए रख दे रही हूँ। और जब तक मैं अपनी तैयारी, लहसुन व प्याज वगैरह कुछ नहीं डाला, बस जीरे से भी छौंक दो ना तो अच्छा बनता है। और आप लोगों ने शिवरात्रि पे क्या बनाया, आप लोग भी मुझे कमेंट करके बताना। हमारे ये तो नॉर्मल ही है, वैसे भी बनता रहता है और हर रोज़ खाएँ, त्यौहार पे ना खाएँ तो गलत बात है। और अब आएगी होली, इसके बाद तो होली ही होली है, होली की तैयारियों में जुट जाना है। गाँव सब में तो बनाने भी लग गए हैं, मतलब गोबर की वो चाँद, गुलैरी वगैरह। यहाँ पे मलाई रखी थी, वो भी मैंने डाल दी, क्योंकि मलाई वगैरह से खीर गाढ़ी गाढ़ी अच्छी अच्छी बनती है। दूध मैंने रख दिया, रात का दूध था उसको भी डाल दिया, सुबह का भी डाल दिया। ज़्यादा खीर नहीं बना पर ठीक है, एक एक कटोरी तो हो। थोड़ा उसको धो के पानी डाल दिया, गैस पे रख दिया उबलने के लिए, इसको उबलने देते हैं। चावल भिगो दिए हैं, यहाँ पे मैं फटाफट से आलू छील लेती हूँ। आटा मैंने गूंद के रख दिया क्योंकि पूड़ी का आटा थोड़ा सा टाइट, थोड़ा सा क्या, जितना टाइट हो जाए उतनी अच्छी पूड़ी होती है। और आलू मैंने गरम गरम से छील लिए हैं, इतने आलू तो काफ़ी। पहले फिर इन्होंने बोला प्रीति कचौड़ी भी बना ले, मैं नहीं अब कचौड़ी वगैरह नहीं बनानी है, अब पूड़ियाँ ही ठीक है। आलू गरम गरम है, छिल नहीं रहे हैं, फिर भी मैंने जल्दी जल्दी से छीले। और आप लोगों को मेरे वीडियो कैसे लगते हैं आप लोग बताना। और बस अब ये है थोड़ी सी कि बच, बच्चों के एग्ज़ाम जल्दी से ख़त्म हो जाए, हमें गाँव जाना है, गाँव की शॉपिंग वगैरह भी करनी है, अब ज़्यादा दिन नहीं रह गए। आज कितनी तारीख है, ये ब्लॉग जा रहा है उन्नीस तारीख है आज, और आठ तारीख की होली है। अब देखते हैं इस बार एग्ज़ाम कुछ ज़्यादा ही लेट हो रहे हैं। आलू छिल गए हैं, सब्जी को छौंक देते हैं। मूली उबल गई थी, उनको इस तरीके से नचोड़ लिया लड्डू के जैसे। और अब इनको हींग, वो हींग कह रही हूँ, हींग नहीं डाली है, जीरे से, सूखी मिर्ची से इनको कर देते हैं। और इसी कढ़ाई में पूड़ी बनाऊंगी, इसी समय कढ़ाई में सब्जी बनाऊंगी, बस जल्दी जल्दी से कर देना। उस स्टील की कढ़ाई का ध्यान ही नहीं रहता है। जीरा हमारा चटक गया, उधर मेरी बन रही है खीर, इसमें डाल दी मूली। और बहुत अच्छा खाना बनाता, खाना बना के पहले अपने मंदिर में करा मीठा खीर वगैरह, उसके बाद किया मैंने। आ, याद नहीं, अभी याद है तो आप लोगों के साथ शेयर कर ली, नहीं तो शेयर नहीं कर पाती। तो चलिए नमक डाल दिए, मिर्ची डाल दी, बस भुजिया में तो कुछ भी टाइम नहीं लगता, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। और आप लोगों ने सुबह सुबह उठ के कपड़े और ये सब काम कर लो ना तो पूरे दिन जल्दी जल्दी हो जाता है और खाने, बच्चों के खाने पीने का भी बहुत ध्यान रहता है। और सौ वंशु की थोड़ा सा बुखार आ गया था क्योंकि मैंने बताया ना उसकी जांघों में गांठें सी पड़ गई हैं तो फिर उसको दवाई देनी थी तो मैंने बोला खाना पीना पहले करो, उसके बाद में हमारी भुंजिया को चटकने देते हैं, फिर ये दूसरे वाले बर्तन में हम लोग निकाल लेंगे। इधर जब तक देखिए मेरी खीर भी बनने में आ गई है, थोड़ी बहुत कसर रह गई, चावलों को अच्छे से मिक्स कर दें, फिर इलायची पाउडर डाल देंगे। ड्राई फ्रूट वगैरह मेरे पास कुछ थे नहीं तो कोई नहीं, ऐसे ही चलता अच्छा लगता है। चीनी डाल दी है, मुझे जितनी मीठी रखनी है उसके हिसाब से मैंने डाली है और इसको मैंने तेज़ चूल्हा नहीं किया, धीमी धीमी स्लो स्लो पे ही बन रही है। खीर बनने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और इधर देखिए मैंने इसमें भुंजिया निकाल दी है, आलू की तैयारी करते हैं। ये देखिए भुंजिया बन गई है। और ना मैं तो किसी, मुझे तो सूखी सब्ज़ी से पूड़ी वगैरह सब खा लेते हैं। यहाँ पे टमाटर आलू की सब्ज़ी छौंक दी है सूखी मिर्ची से और जीरे से, नमक मिर्च डाल दिए। अच्छी लगती है आलू की सब्ज़ी, बहुत टेस्टी, बहुत अच्छी बनी थी, वैसे भी अच्छी लगती है। टमाटर को थोड़ा सा गलने देते हैं और इसको इस तरीके से मिक्स करके इसमें आलू डाल देंगे। जितने हमें पतला करना उतना हम पतला कर सकते हैं आलू में। और मुझे ज़्यादा सब्ज़ी बनानी नहीं थी आलू, क्योंकि मैंने मूली की भुजिया बनाई थी तो इस वजह से। तो ये देखिए आलू डाल दिए, इसमें अब पानी डाल देंगे जितना मुझे पानी चाहिए। धनिया की पत्ती वगैरह मैंने धो के काट के रख लिए और हो गया मसाला। देखो कितने अच्छे से पक गया है। हरी वाली मेथी होती ना, कस्तूरी मेथी, तो और भी अच्छा बनता, पर अभी ख़त्म हो गई। डब्बे वाली सही निकलती है और खुली वाली लो ना तो वो सूख जाती है और सफ़ेद सफ़ेद उस पर वो लग जाती है। तो मैंने इसमें पानी डाला और ये थोड़ी अदरक डालना भूल गई थी तो मैंने ऊपर से डाला। ऊपर से भी अदरक डाल के बहुत अच्छी लगती है। तो थोड़ी सी घिया कस कर दी और इनको थोड़ा सा बनने देते हैं। उसके बाद गरम मसाला और धनिए इसमें डाल देंगे। <clears throat> खाना वो अच्छा ही बनता है, मेहनत से बनाए तो खाना तो ख़राब नहीं होगा। धनिया डाल, गरम मसाला डाल दिया है और इसमें डालेंगे धनिए की पत्ती। हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। उधर हमारी खीर भी बन गई। इतना सब बनाए तब तक तो खीर बननी ही चाहिए। ये देखिए, और थोड़ी देर इसको खदकने के बाद गैस को कर देंगे ऑफ। कढ़ाई में से सब्ज़ी निकाल के दूसरे बर्तन में कर देंगे। कढ़ाई को धो लेंगे। आटा गूंद के रखा ही था, लोइयाँ तोड़ी और फटाफट से मैंने बेल दिया। गैस पे था, कपड़ा भी मार दिया। ये नॉर्मली काम है, हाथ पैर चलाते रहना है। सब्ज़ी बन गई, गैस को ऑफ़ कर दिया। इतनी गाढ़ी है मेरी सब्ज़ी, ये देखिए इतनी ही ठीक लगती है, ना पतली है ना गाढ़ी है, मिक्स है, मतलब लोट पोट है इसको ये कहेंगे। थोड़ी सी और होती तब होती। तो ये देखिए मेरी पूड़ियाँ सिक गई हैं, थाली लगाएंगे। अच्छी है पूड़ियाँ। <laughs> और आप लोग भी आ जाइए और आप लोग भी खा लीजिए। लास्ट पूड़ी, एक पूड़ी और है, सारी पूड़ियाँ बन गई हैं, डोंगा भर गया है। आराम से इन लोगों को खिलाती जा रही हूँ, ये लोग खाते जा रहे हैं, मैं सेकती जा रही हूँ। पूड़ी नीचे गिरी, उठाया और बस चलिए ये पूड़ी बन बन गई है। यहाँ पे मैंने थाली लगाई है इन लोगों के लिए और खीर वगैरह सब कुछ इस थाली में रखूँगी, मूली की भुजिया वगैरह सब।
सारा मतलब थोड़ा सा एक चीज़ कमी रह गई थी कचौड़ियों की, बस कचौड़ी ही नहीं बना और सब कुछ बनाया है। खीर देखिए अभी गरम गरम है और भी गाढ़ी हो जाए, वैसे भी मलाई मलाई जैसी खीर है, जैसे मलाई वो खाते हैं ना, वो क्या कहते हैं उसके जैसे लग रही है। सब्जी है और ये है क्योंकि मैंने मलाई डाली थी और रात का दूध रखा था वो भी डाला, घी तो अभी बना नहीं रही हूँ। तो बस इसका भोग लगा देंगे और बच्चों को दे देंगे। और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, थाली कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है ना, आप लोग भी आ जाइए खा लीजिए। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन के साथ जो मेरी वीडियो आप तक पहुँचे।